Hello everyone, welcome back to the channel. Maruti Suzuki Jimny का अल्फा वेरिएंट आपके लिए लेकर के आया हूँ। इस गाड़ी की सारी डिटेल्स इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली है, तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दीजिए। शुरुआत करते गाड़ी के चाबी से। यहाँ पर दोनों ही रिमोट कीज मिल जाती है। दो रिमोट फंक्शन है, लॉक अनलॉक के रिमोट फंक्शन से। अनलॉक करने के ऊपर ऐसे सायरन बजते हैं, लॉक करने के ऊपर भी सायरन बजेंगे। फ्रंट लुक की बात करें तो बहुत ही बढ़िया फ्रंट लुक है। एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं, हैलोजन में फॉग लैम्प्स मिलते हैं, टर्न इंडिकेटर नॉर्मल हैलोजन के साथ है, क्रोम इंसर्ट फ्रंट ग्रिल के ऊपर है और फ्रंट में सुजुकी का बड़ा सा लोगो भी मिल जाता है आपको। Jimny जहां पर लिखा गया है वहां पर नंबर प्लेट आ जाएगी और नीचे की तरफ काफी बढ़िया सी स्किड प्लेट वगैरह भी दी गई है। अब इस गाड़ी में ना बहुत सारी एक्सेसरीज लगाई गई है, लगभग पचास हजार की एक्सेसरीज यहाँ पर लगाई गई है, उससे ज्यादा की एक्सेसरीज भी आप लगवा सकते हो इस गाड़ी में। यहाँ पर भी आपको कुछ एलिमेंट्स दिखाई दे रहे होंगे, ये एक्सेसरी का पार्ट है। ये जो ग्राफिक्स आप देख रहे हो ये भी एक्सेसरी का ही पार्ट है। थोड़ा सा एक कैमो इफेक्ट देने की कोशिश की है। इस कलर के ऊपर ना एक्सेसरीज बहुत ही ज्यादा सूट कर रही है, बहुत ही प्यारी लग रही है ये गाड़ी देखने में। फ्रंट वॉशर्स है, यहाँ पर हेडलैम्प वॉशर्स भी आपको मिल जाते हैं। हेडलैम्प वॉशर्स का बटन कहाँ पर है वो आपको अंदर चल के बता दूंगा मैं। और साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहली एक्सेसरी आप नोटिस करोगे, ये जो एलिमेंट है ये प्लास्टिक एलिमेंट है, मेटल जैसा लुक है लेकिन प्लास्टिक एलिमेंट है, एक्सेसरी का पार्ट है, लगवा सकते हो शोरूम एंड से। एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं इस गाड़ी में। यहाँ पर एलॉय व्हील्स की प्रोफाइलिंग की बात करें तो 195 बाई 80 आर फिफ्टीन यानी कि 15 इंच के एलॉय व्हील्स है, लैडर ऑन फ्रेम शैसी है। तो यहाँ पर जो ऑफ रोड लवर्स है उनके लिए ये एक वरदान है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलते हैं, रेयर में चलते हैं तो रेयर में नॉर्मल ड्रम ब्रेक्स ही मिलेंगे। 210 एम एम का बढ़िया सा ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पर मिलता है, तो नीचे से गाड़ी लगने वगैरह की कोई भी दिक्कत आपको होगी नहीं। गाड़ी की ओवरऑल लेंथ वगैरह कितनी है ये आप यहाँ पर देख लो, 3985 लेंथ है, तो यहाँ पर सब 4 मीटर कैटेगरी में ये गाड़ी आ जाती है। यहाँ पर इसकी विड्थ 1645, हाइट 1720, ग्राउंड क्लियरेंस 210 का है। और साइड से ये गाड़ी देखने में बहुत ही बढ़िया लगती है, काफी बॉक्सी टाइप शेप दिया गया है इसमें। जो बॉनेट हुड का स्टांस है वो भी काफी अपराइट है, तो अंदर बैठ के बॉनेट हुड के कंप्लीट एंड्स आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर भी एक्सेसरी एलिमेंट्स लगाए गए हैं। जो टर्न इंडिकेटर है वो नॉर्मल साइड फेंडर के ऊपर ही मिलेंगे। साइड बॉडी क्लैडिंग यहाँ पर मिल जाती है। ये जो ग्राफिक्स है ये भी एज पार्ट ऑफ एक्सेसरी है। ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों ही साइड आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाते हैं। ये जो डोर वाइजर्स है ये भी एक्सेसरी का पार्ट है। और ऊपर जो रूफ रेल्स देख रहे हो ना, फंक्शनल रूफ रेल्स है, एक्चुअल में इसके ऊपर आप सामान वगैरह रख सकते हो। ये भी एक्सेसरी का पार्ट है, शोरूम एंड से आप लगवा सकते हो। पीछे की तरफ नॉर्मल एंटीना साइड में मिल जाता है। अब एक बार ना आपको मैं बॉनेट हुड ओपन करके इंजन वगैरह के बारे में बता देता हूँ। 1.5 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन आता है इस गाड़ी में, डीजल का कोई ऑप्शन है नहीं। वो लीवर खींच के आप बॉनेट हुड जो है वो ओपन कर सकते हो। अब इसमें आपको ये देख लो, बॉनेट हुड का वेट काफी अच्छा है, नीचे की तरफ इंसुलेशन है नहीं, लेकिन उसकी जरूरत भी नहीं है क्योंकि मारुति के इंजन जो है ना रिफाइनमेंट के मामले में बहुत ही बढ़िया होते हैं। अब इस गाड़ी में 104 पीएस की पावर और 134 न्यूटन मीटर का टॉर्क ये इंजन जनरेट करता है, जो कि काफी अच्छे खासे फिगर्स है। अब ये गाड़ी फोर बाय फोर होने के बावजूद भी आपको इसके अंदर काफी बढ़िया सी माइलेज मिल जाएगी। शहर में लगभग 10, 12, 13, 14 की माइलेज भी आप इससे निकाल सकते हो और हाईवे के ऊपर अगर आप तरीके से इसे चलाते हो तो 15 से ऊपर की माइलेज भी आप इससे निकाल सकते हो। ये गाड़ी खास करके ऑफ रोडिंग के लिए बनी है, तो ऑफ रोडिंग के मामले में ये काफी केपेबल इंजन है और बहुत टाइम से jimny जो है ना ऑफ रोडिंग के मामले में राज कर रही है और यही कहानी इसके साथ भी होने वाली है। अब ये और भी ज्यादा इंप्रूव्ड अवतार के साथ उतर चुकी है। अब बॉनेट हुड को कर लेते हैं बंद। यार काफी अच्छा खासा वेट है बॉनेट हुड का, तो बिल्ड क्वालिटी के मामले में ये गाड़ी काफी अच्छी है। अब चलते हैं रेयर प्रोफाइल की तरफ, तो यहाँ पर भी प्लास्टिक है लेकिन ये एक्सेसरी का एलिमेंट है। नीचे की तरफ आपको फॉग लाइट, नीचे की तरफ आपको stop lamp, reverse light, turn indicator, सारी चीजें हैलोजन में ही मिलती है। NEXA की बैजिंग है, ऑल ग्रिप की बैजिंग है, क्योंकि ये गाड़ी केवल फोर बाय फोर के साथ ही आती है। यहाँ पर व्हील पीछे की तरफ माउंटेड है और यहाँ पर व्हील कवर भी दिया गया है सुजुकी के लोगों के साथ। Jimny की बैजिंग यहाँ पर है, पीछे की तरफ भी रिक्वेस्ट सेंसर आपको मिल जाता है। पार्किंग कैमरा कहाँ पर है आप सोच रहे होंगे, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। पार्किंग कैमरा इस तरफ है, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर नहीं एक्चुअली चार रिवर्स पार्किंग सेंसर है, दो यहाँ पर है, दो यहाँ पर है। तो ये काफी अच्छी चीज है, यहाँ पर कोई कंजूसी मारुति ने नहीं की है। रेयर डोर ओपन करके आपको दिखा देता हूँ कि बूट स्पेस इस गाड़ी में 214 लीटर्स की मिल जाती है। हाइड्रोलिक सिस्टम है, तो अगर आप एक बार दरवाजा खोल दोगे ना तो खुद ब खुद ये दरवाजा खुलता रहेगा, आपको मेहनत करने की, जोर लगाने की जरूरत है नहीं, क्योंकि ये गाड़ी इंक्लाइन पे तो स्टार्टिंग में मुझे थोड़ा सा जोर लगाना पड़ा। यहाँ पर कंप्लीट क्लैडिंग मिल जाती है, यहाँ पर बूट लैम्प भी मिल जाएगा, 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी है। यहाँ पर भी एलिमेंट्स ना येलो कलर यानी कि बॉडी कलर में दिए गए, तो छोटी-छोटी चीज़ों का मारुति ने यहाँ पर काफ़ी अच्छे से ध्यान दिया है। काफ़ी सारा सामान आप इसके अंदर स्टोर कर सकते हो और बहुत सारी एक्सेसरीज आप इस गाड़ी में लगवा सकते हो। अब ये तो हो गई बूट स्पेस की और एक्सटीरियर की बातें रेयर में चल के आपको बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, wiper washer, defogger, high mount stop lamp, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएगी। रेयर से एक बार लुक देख लो गाड़ी का, बड़ा ही प्यारा लुक है रेयर से भी। अब चलते हैं रेयर सीट के ऊपर, बैठकर दिखाता हूँ स्पेस वगैरह कितनी है। यहाँ पर ये पार्ट जो है एक्सेसरी का पार्ट है, ये आप SHOWROOM एंड से लगवा सकते हो। ये भी कैमो एलिमेंट जो है वो भी एक्सेसरी का पार्ट है, SHOWROOM एंड से आप ये भी लगवा सकते हो। पावर विंडो कंट्रोल इस तरफ है, कोई भी स्टोरेज स्पेस नहीं है, लेकिन स्पीकर की प्लेसमेंट आपको जरूर मिल जाती है। और ये जो नेट देख रहे हो ना, ये भी एक्सेसरी का पार्ट है, ये भी आप SHOWROOM एंड से लगवा सकते हो। अब चलते हैं रेयर सीट के ऊपर। फ्रंट सीट जो है ना मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट की है, स्पेस वगैरह कितनी मिलती है वो देख लेते हैं।
तो रेयर में लेग रूम लगभग दो इंच की नी रूम मुझे मिल रही है। डिसेंट इनफ नी रूम है। लेग रूम ठीक है, लेग रूम के मामले में कोई परेशानी है नहीं। अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा कम लगा मुझे, अंडर थाई सपोर्ट इससे थोड़ा सा ज़्यादा होता ना तो और भी ज़्यादा बेहतर होता। यहाँ पर रेयर एसी वेंट्स वगैरह नहीं है, सब फोर मीटर गाड़ी है तो इतनी ज़्यादा बड़ी केबिन भी नहीं है, तो रेयर एसी वेंट्स की इतनी ज़्यादा ज़रूरत वगैरह है नहीं। और दो कप होल्डर आपको यहाँ पर ज़रूर मिल जाती है। सेंट्रल टनल हालांकि थोड़ा सा बड़ा है तो बीच में कोई पैसेंजर बैठा है उसको थोड़ी छोटी सी दिक्कत वगैरह हो सकती है। अब यहाँ पर हेड रूम की बात करें तो मेरे लिए हेडरूम डिसेंट इनफ है। ये सीट काफ़ी अपराइट है तो सीट को ना आप एक्चुअली एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से इसका रिक्लाइन एंगल जो है ना सेट कर सकते हो। अब ये नॉर्मल रिक्लाइन पे सेट हो चुकी है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं आपको। दो ही सीट बेल्ट मिलेंगे रेयर में, तो एक्चुअली ये गाड़ी फोर सीटर है। रेयर में दो मीडियम साइज के एडल्ट बड़े आसानी से बैठ सकते हैं, तीन एडल्ट बैठना थोड़ा मुश्किल है, दो एडल्ट और एक छोटा बच्चा आप बिठा सकते हो। ये देख लो रेयर सीट की विड्थ डिसेंट इनफ है, जस्ट सफिशिएंट है। और आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि सीट बेल्ट्स के लिए भी दो ही जगह है, तो एक्चुअली ये गाड़ी ना फोर सीटर ही बनाई गई है। सीट्स भी जो है ना फिफ्टी फिफ्टी फोल्ड होती है। यहाँ पर रेयर में आर्मरेस्ट वगैरह कुछ नहीं है और लेदरेट फिनिश सीट कवर्स आप देख रहे होंगे, सीट कवर्स है ये, सीट्स फैब्रिक फिनिश में ही आती है। Seat cover as part of accessory showroom से लगवा सकते हो। यहाँ पर भी आपको एक कैबिन लैंप मिलेगा, हैलोजन कैबिन लैंप है ये, एलईडी वगैरह का इस्तेमाल कहीं पर भी नहीं किया गया है। तो ओवरऑल रेयर सीट की बात करें तो कंफर्टेबल सीट्स तो है, थोड़ी सी ऊंची सीट्स है, फ्रंट सीट के मुकाबले रेयर सीट थोड़ी सी ऊंची है। ये तो हो गई एक्सटीरियर की रेयर की बात है। अब चलते हैं फ्रंट में, और फ्रंट में आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं वो सारी चीजें मैं बताता हूँ। तो अब मैं आ चुका हूँ गाड़ी के फ्रंट सीट के ऊपर। नॉर्मल राउंड स्टीयरिंग व्हील है, लेदर रैपिंग के साथ स्टीयरिंग है। यहाँ पर सारे लेफ्ट साइड के कंट्रोल्स इंफोटेनमेंट के लिए है, यहाँ पर कॉलिंग कंट्रोल्स है, यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल के ऑप्शंस मिलेंगे। सुजुकी का लोगो इस तरफ है, ड्राइवर साइड एयरबैग इस तरफ है, को ड्राइवर साइड एयरबैग इस तरफ है। इस तरफ आपको बी पिलर के ऊपर भी एयरबैग मिलेगी और सीट के अंदर भी आपको एयरबैग्स मिलेंगे। तो कुल मिलाकर छह एयरबैग इस गाड़ी में आपको मिलते हैं। लेफ्ट साइड का सारा स्टॉक वाइपर कंट्रोल्स के लिए, राइट साइड का सारा स्टॉक हेडलैम्प कंट्रोल्स के लिए है और स्टीयरिंग व्हील जो है ना टिल्ट एडजस्टेबल है। टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट का हालांकि कोई ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको नॉर्मल एनालॉग ही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। ये देख लो, मैं इग्निशन ऑन कर लेता हूँ तो यहाँ पर नॉर्मल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, बीच में एमआईडी स्क्रीन मिलती है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलेगी, सारे वार्निंग लाइट्स वगैरह यहाँ पर मिलेंगे, स्पीड इंडिकेट इस तरफ होती है, टैकोमीटर यहाँ पर दिया गया है और इसे कंट्रोल करने के लिए आपके पास छोटे छोटे दो बटन है, यहाँ से आप ट्रिप ए ट्रिप बी ये सेट कर सकते हो और इस बटन की मदद से आप बाकी सारी चीजें जो है वो एक्सेस कर सकते हो। ये देख लो, काफी सारी चीजें यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर राउंड शेप में एसी वेंट्स दिए गए हैं और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ काफी सारे बटन्स मिलते हैं। ये मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। आइडल स्टार्ट स्टॉप के लिए है, हेडलैम्प वॉशर के लिए बटन है, हेडलैम्प लेवलर स्विच यहाँ पर है, स्टार्ट स्टॉप बटन यहाँ पर है, mirror adjustment fold unfold control करने के बटन्स यहाँ पर दिए गए हैं। डोर पैड्स की बात करें तो यहाँ पर लेदर स्ट्रिप दी गई है। ये एज पार्ट ऑफ एक्सेसरी है, शोरूम एंड से आप लगवा सकते हो। नॉर्मल गाड़ी में, स्टॉक गाड़ी में ये सारी चीजें नहीं मिलती है।
इसके अलावा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कैमोफ्लाज एलिमेंट है, ये भी एज पार्ट ऑफ एक्सेसरी है। शोरूम एंड से आप इसे भी लगवा सकते हो। नीचे थोड़ी स्टोरेज स्पेस है, स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पर दी गई है। हाइट एडजस्टेबल सीट ना इस गाड़ी के किसी भी वेरिएंट में नहीं मिलती है, जो कि एक चीज है मेरे हिसाब से डालनी चाहिए थी। रिक्लाइन एंगल सेट कर सकते हो, सीट को आगे पीछे सेट कर सकते हो, सीट का हेडरेस्ट जो है वो ऊपर नीचे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। और ओवरऑल सीट की कुशनिंग कंफर्ट वगैरह डिसेंट इनफ है। अब ये जो सीट कवर्स है ना, ये एयरबैग के साथ कंपैटिबल है, क्योंकि ये देख लो सीट कवर्स यहाँ तक है, साइड से सीट जो है वो ओपन है, तो आपकी एयरबैग जो है साइड से डिप्लॉय होती है, उसमें कोई भी दिक्कत परेशानी आपको होगी नहीं। सीट कवर लगाने के बावजूद भी एयरबैग जो है वो अच्छे से डिप्लॉय हो जाएगी। नीचे का सीट कवर पूरा दिया गया है। यहाँ पर भी आपको ये जो ब्राउन एलिमेंट है ये दिखाई दे रहा होगा, ये भी एक्सेसरी का ही पार्ट है। शोरूम एंड से आप ये चीज भी लगवा सकते हो और ये चीज जो है कैमोफ्लाज एलिमेंट ये भी आप लगवा सकते हो शोरूम एंड से ही। यहाँ पर थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस है। नीचे की तरफ ग्लव बॉक्स भी आपको एक बार दिखाई देता हूँ। ग्लव बॉक्स की साइज काफी अच्छी है, दो एक लीटर की बॉटल आप इसके अंदर स्टोर कर सकते हो। यहाँ पर आपको सारे हार्ड प्लास्टिक एलिमेंट्स ही मिलेंगे, लेकिन क्वालिटी काफी अच्छी रखी गई है। Automatic climate control AC unit है। नीचे की तरफ आपको चार बटन्स मिलते हैं। ये को ड्राइवर साइड विंडो नीचे करने के लिए, ऊपर करने के लिए, ये driver side window up down करने के लिए है। ड्राइवर साइड विंडो जो है वो ऑटो डाउन फंक्शन के साथ तो आती है, लेकिन साथ ही साथ इसमें ऑटो अप फंक्शन भी दिया गया है, जो कि काफी अच्छी चीज है। ये जो नेट देख रहे हो ये भी एज पार्ट ऑफ एक्सेसरी आप शोरूम एंड से लगवा सकते हो। अब यहाँ पर दो बटन है, हिल डिसेंट कंट्रोल का बटन ये है, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने का बटन ये है। और इस वेरिएंट में आपको 9 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, Android Auto, Apple CarPlay, reverse parking camera, Bluetooth connectivity, सारी चीजें मिल जाती है। स्मार्ट प्ले प्रो प्लस बोलती है मारुति इस सिस्टम को। बहुत ही बढ़िया सिस्टम है ये, बहुत ही ज्यादा रिस्पॉन्सिव है, काफी अच्छा खासा रिस्पॉन्ड करता है। जैसे ही आप टच करते हो ना, तुरंत से ये चीज रिस्पॉन्ड करती है, जो कि काफी अच्छी चीज है। अब यहाँ पर मैं रिवर्स गियर स्लॉट कर देता हूँ एक बार और आपको कैमरा की डिस्प्ले दिखा देता हूँ। कैमरा की डिस्प्ले भी बहुत ही अच्छी है, काफी अच्छी खासी क्लैरिटी यहाँ पर दी गई है। रिवर्स पार्किंग कैमरा का डिस्प्ले मुझे तो काफी अच्छा लगा। और नीचे की तरफ चाबी रखने के लिए जगह है, यहाँ पर आप मोबाइल फोन वगैरह भी रख सकते हो। यूएसबी इनपुट इस तरफ है, 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट इस तरफ है, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन यहाँ पर है, फोर बाय फोर के सारे लीवर सिस्टम यहाँ पर दिए गए हैं, हैंड ब्रेक लीवर इस तरफ है, यहाँ पर रेयर पावर विंडो के कंट्रोल्स है, विंडो लॉक अनलॉक करने का बटन यहाँ पर दिया गया है। तो डोर पैड्स के ऊपर आपको कोई भी बटन वगैरह नहीं मिलता है। ऊपर की तरफ जो है वो मैनुअल डे नाइट एडजस्टमेंट के साथ आईआरवीएम है। यहाँ पर सनवाइजर के ऊपर वैनिटी मिरर है, लाइट के साथ नहीं है, लेकिन ये शटर काफी अच्छा खासा लग रहा है। ऊपर की तरफ हैलोजन कैबिन लैम्प, माइक्रोफोन की प्लेसमेंट इस तरफ है। ड्राइवर साइड सनवाइजर के ऊपर भी आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है शटर के साथ। तो दोस्तों यही था मेरा आज का review video Maruti Suzuki Jimny का। आई होप आपको इस गाड़ी की सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो के अंदर मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अगर आपको मारुति की कोई भी गाड़ी खरीदनी है, टेस्ट ड्राइव लेनी है, तो फोर्ट पॉइंट NEXA शोरूम को आप जरूर विजिट कीजिए। शोरूम का एड्रेस, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं किसी ऐसी अगली रिव्यू वीडियो में, तब तक के लिए drive safe, take care, bye bye.